नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में नहीं रहेंगे अब कोई भूमिहीन स्कूल, आज मनाई जा रही है Tulsi Vivah. Bihar में NIA की ताबड़तोड़ छापेमारी, पढ़ाई में कमजोर पचास हजार बच्चों को गोद लेंगे दस हजार शिक्षक। सूर्य कुमार यादव ने की रोहित शर्मा की तारीफ। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में नहीं रहेंगे अब कोई भूमिहीन स्कूल। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य में मौजूद भूमिहीन स्कूलों को भवन उपलब्ध कराने की दिशा में ठोस कदम उठाया जा रहा है। बता दें कि विभाग की ओर से राज्य के सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को यह दिशा निर्देश दे दिया गया है कि वो दस दस भूमिहीन स्कूलों के लिए जमीन तलाशे ताकि वहां स्कूल के लिए भवन का निर्माण किया जा सके। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य में भूमिहीन स्कूलों की संख्या करीब साढ़े तीन हजार है, जिसमें से दो सौ अठहत्तर स्कूलों के लिए वित्तीय वर्ष दो हजार तेईस चौबीस में जिला पदाधिकारियों के द्वारा जमीन मुहैया करा दी गई है। ऐसे में वहां भवन निर्माण के लिए बेरासी करोड़ से अधिक की राशि भी मुहैया करा दी गई है। मालूम हो कि भूमिहीन स्कूलों के भवन निर्माण के लिए शिक्षा विभाग की नई गाइडलाइन के अनुसार ब्राउन और ग्रीन एरिया भी सुरक्षित रखने को कहा गया है। मालूम हो कि केंद्र की ओर से राज्य को यह साफ कर दिया गया है कि जब तक स्कूल के पास भवन नहीं होगा तब तक उसे केंद्रीय योजना का लाभ नहीं मिलेगा। आज मनाई जा रही है Tulsi Vivah. हिंदू धर्म के अनुसार कार्तिक माह से शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को भगवान श्री हरि के स्वरूप शालिग्राम और तुलसी का विवाह किया जाता है। ऐसे में आज यानी कि 23 नवंबर को Tulsi Vivah है। आज के दिन भगवान शालिग्राम और तुलसी का विवाह होता है। दरअसल ऐसी मान्यता है कि Tulsi Vivah करने से घर में सुख शांति बनी रहती है और मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा भी बनी रहती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ऐसी मान्यता है कि Tulsi Vivah संपन्न करवाने वालों को कन्यादान के समान फल की प्राप्ति होती है, साथ ही व्यक्ति के लिए मोक्ष के द्वार खुलते हैं। इसलिए कहते हैं कि जिनके पास कन्या ना हो वह Tulsi Vivah करा सकते हैं। BPSC शिक्षकों को ज्वाइनिंग में आ रही परेशानी, शिक्षा विभाग से लगाई गुहार। Bihar लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की गई परीक्षा से चयनित शिक्षकों को स्कूल ज्वाइनिंग करने में परेशानी का सामना करना पड़ रहा, जिसको लेकर नवनियुक्त शिक्षकों के द्वारा Bihar सरकार के शिक्षा विभाग से गुहार लगाई गई है। दरअसल कई अभ्यर्थी ऐसे भी हैं जो दूसरे राज्य से हैं और केंद्र सरकार के विभिन्न विभागों में अपनी सेवा दे रहे हैं, लेकिन Bihar सरकार की शिक्षा विभाग के अनुसार सभी अभ्यर्थियों को तीस नवंबर दो हजार तेईस तक विरमण पत्र के साथ योगदान देना है, मगर अभ्यर्थियों को विरमण पत्र नहीं मिल रहा है। ऐसे में वो शिक्षा निदेशालय में आवेदन अतिरिक्त समय की मांग कर रहे हैं ताकि वो अपने विभाग से विरमण पत्र प्राप्त कर सके और ज्वाइन कर सके। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कई शिक्षकों के द्वारा अपने विभाग में अपना इस्तीफा दिया गया है, जिसे तत्काल स्वीकार नहीं किया जा रहा और न ही विरमण पत्र दिया जा रहा। Bihar में NIA की ताबड़तोड़ छापेमारी। आज यानी कि गुरुवार को राष्ट्रीय सुरक्षा एजेंसी यानी कि NIA के द्वारा Bihar के कई स्थानों पर छापेमारी की गई है, जिनमें भभुआ शहर के Agarwal print press, lucky printing press, Kaimur जिले की बिठवार और अधौरा, गया जिले का कोंच प्रखंड शामिल है, जहां NIA के द्वारा छापेमारी की जा रही। हालांकि अब तक इस बात की जानकारी सामने नहीं आई है कि यह छापेमारी क्यों की जा रही, लेकिन ऐसी आशंका जताई जा रही है कि यह छापेमारी पीएफआई अथवा नक्सलियों से जुड़े मामलों को लेकर हो सकती है। इस दौरान NIA की टीम के द्वारा अधौरा के खुंदर निवासी राजा लाल खड़वार केस रौरा से नारद यादव और बडिहा से एक व्यक्ति की गिरफ्तारी की गई है। वहीं सबके अलावा NIA की टीम के द्वारा गया जिले कोंच प्रखंड के पूर्व जिला परिषद सदस्य राजू जाट के कठौतिया गांव में स्थित घर में छापेमारी की गई और साथ ही गया के डेल्हा के धनिया बगीचा मोहल्ले में स्थित एक घर में भी रेड मारी गई। नवादा के Phulwariya Dam पर बनेगा Floating solar project. Bihar को नवीकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने के लिए और Bihar नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों को परिचालित करने हेतु Bihar सरकार के द्वारा Bihar के नए और नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों को बढ़ावा देने के लिए Bihar नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों की संवर्धन नीति 2017 भी अधिसूचित है। बता दें कि राज्य के उन क्षेत्रों में जहां प्राकृतिक अथवा मानव निर्मित तालाब जलाशयों की वर्ष के आठ नौ महीने जलमग्न होते हैं एवं जिनमें मछली कृषि उत्पादों का उत्पादन किया जाता है का उपयोग सोलर मॉड्यूल माउंटिंग संरचना की ऊंचाई बढ़ाकर ग्राउंड माउंटेड के रूप में सौर ऊर्जा परियोजना को प्रोत्साहित करने की योजना बनाई गई है। मालूम हो कि सौर परियोजना की स्थापना का यह स्वरूप मुख्यमंत्री के दूरदर्शी संकल्पना नीचे मछली ऊपर बिजली को प्रोत्साहित करेगा। इसी तर्ज पर नवादा के Phulwariya Dam पर भी फ्लोटिंग सौर परियोजना स्थापित करने हेतु निविदा आमंत्रित करने की कार्रवाई प्रक्रियारत है। पढ़ाई में कमजोर पचास हजार बच्चों को गोद लेंगे दस हजार शिक्षक। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के द्वारा स्कूलों के किए गए निरीक्षण में यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि सरकारी विद्यालयों में नामांकित बड़ी संख्या में बच्चों को कक्षा के अनुरूप ज्ञान नहीं है। ऐसे में इसको ठीक करने के लिए राज्य में मिशन दक्ष की शुरुआत की जा रही है, जिसमें हर विद्यालय के कक्षा तीसरी से आठवीं तक के कमजोर बच्चों को चिन्हित किया जाएगा और इन बच्चों को कोई शिक्षक गोद लेंगे और फिर उस बच्चे को कक्षा के समय से अलग पढ़ाएंगे। बता दें, कमजोर बच्चों की पहचान प्रधानाध्यापक के द्वारा की जाएगी और बच्चों के नाम की सूची बीआरसी में जमा किया जाएगा, जहां से बीआरसी के द्वारा हर शिक्षक को पांच पांच कमजोर बच्चों का नाम दिया जाएगा, जिसके बाद संबंधित शिक्षक उन बच्चों को गोद लेकर पढ़ना लिखना सिखाएंगे। CM Nitish ने जरासंध महोत्सव का किया उद्घाटन। आज यानी कि गुरुवार को Bihar के मुख्यमंत्री Nitish कुमार के द्वारा अपने गृह जिला नालंदा के राजगीर में मगध सम्राट जरासंध के पाँच हजार दो सौ छब्बीसवें जन्म दिवस के मौके पर Bihar सरकार के कला संस्कृति एवं युवा विभाग द्वारा पहली बार आयोजित किए गए जरासंध महोत्सव का उद्घाटन किया गया। इस दौरान CM Nitish के द्वारा प्रतिमा पर माल्यार्पण कर परंपरागत ध्वजारोहण किया, जिसके बाद आयोजकों के द्वारा CM Nitish को सम्राट जरासंध की प्रतिमा और गदा भेंट की गई। वहीं महोत्सव के बाद Nitish कुमार के द्वारा जरासंध उद्यान और स्मारक का भी निरीक्षण किया गया और फिर Bihar की राजधानी पटना के लिए रवाना हो गए। बता दें कि इस दौरान भी CM Nitish ने मीडिया से दूरी बनाई रखी और कुछ भी बोलने से बचते रहे।
Bihar एसआई परीक्षा के लिए 13,520 अभ्यर्थियों के फॉर्म हुए रिजेक्ट, जाने क्यों। Bihar police subordinate services commission की ओर से सब इंस्पेक्टर के 1275 पदों पर निकाली गई भर्ती के लिए लिखित परीक्षा का आयोजन 17 दिसंबर 2023 को होने वाला है। लेकिन इससे पहले आयोग की ओर से नोटिस जारी कर यह जानकारी दी गई है कि इस परीक्षा में शामिल होने के लिए किए गए आवेदन में से 13,520 आवेदन को रिजेक्ट कर दिया गया है। बता दें कि इन 13,520 फॉर्म में से 5,616 फॉर्म ऐसे थे जिनका बस रजिस्ट्रेशन किया गया था। वहीं इसके अलावा 7,608 फॉर्म ऐसे थे जिन्हें अभ्यर्थी के द्वारा कैंसिल कर दिया गया था। वहीं इसके अलावा दो सौ छियानवे फॉर्म ऐसे हैं जिसमें गलत फोटो और गलत सिग्नेचर अपलोड किया गया है। स्कूलों के फंड को खर्च न करने पर भड़के KK Pathak. Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के द्वारा राज्य के सभी जिलाधिकारियों को पत्र लिख छात्र कोष और विकास कोष की राशि कई माध्यमिक स्कूलों के द्वारा खर्च न किए जाने। हलाल सर्टिफिकेट को लेकर गिरिराज सिंह ने CM Nitish को लिखा पत्र। यूपी के बाद अब Bihar में भी हलाल सर्टिफिकेट पर रोक लगाने की चर्चा शुरू हो गई है। इसी कड़ी में अब केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री गिरिराज सिंह के द्वारा Bihar के मुख्यमंत्री Nitish कुमार को हलाल सर्टिफिकेट पर रोक लगाने के लिए मांग करते हुए एक पत्र लिखा गया है। उन्होंने पत्र में चिंता जाहिर करते हुए कहा है कि Bihar में अनेक खाद्य पदार्थों एवं अन्य आवश्यक सामग्रियों जैसे खाद्य तेल, नमकीन, ड्राई फ्रूट, मिठाइयों, कॉस्मेटिक दवाओं एवं मेडिकल उपकरणों का हलाल कारोबार हो रहा है, जबकि इस प्रकार की सामग्रियों के मानक से संबंधित प्रमाणन के लिए एफएसएसएआई जैसे मानक ही वैध है। हलाल कारोबार के अंतर्गत जिन चीजों का इस्लाम से कोई संबंध नहीं, उनका कारोबार इस्लामीकरण हो रहा। कुछ संस्थाएं हलाल सर्टिफिकेट देने की स्वयंभू हो गई हैं और सामान बनाने वाली कंपनियों को मोटी रकम देकर हलाल सर्टिफिकेट दे रही है। इस बात की आशंका निराधार नहीं है कि हलाल सर्टिफिकेशन और कारोबार के पीछे एक बड़ा षड्यंत्र है। उन्होंने कहा कि Bihar राज्य के एक नागरिक और बेगूसराय से लोकसभा सांसद के रूप में उनसे अपील कर रहे हैं कि इस दिशा में जांच करते हुए सख्त कार्रवाई की जाए। जीतन राम मांझी का CM Nitish पर हमला। Bihar को विशेष राज्य का दर्जा देने की मांग पर Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री और हम पार्टी के संरक्षक जीतन राम मांझी के द्वारा Bihar के मुख्यमंत्री Nitish कुमार पर जोरदार हमला बोला गया है। उन्होंने एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर लिखा है कि Bihar को अलग देश का दर्जा देने की मांग कर सकते हैं Nitish कुमार। अब यही सुनना बाकी रह गया है। हद है, जब पहले ही नीति आयोग ने यह साफ कर दिया है कि देश के किसी भी राज्य को विशेष दर्जा नहीं मिल सकता, तो फिर चुनावी विशेष राज्य की डिमांड काहे का। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Nitish कैबिनेट की बैठक में Bihar को विशेष राज्य का दर्जा दिलाने की मांग को लेकर प्रस्ताव पास कर दिया गया है। ऐसे में अब इसको लेकर सियासत शुरू हो गई है। Bihar को विशेष राज्य के दर्जे पर लालू यादव का बयान। एक बार फिर से Bihar में विशेष राज्य का मुद्दा तुल पकड़ता नजर आ रहा है। इसको लेकर पक्ष विपक्ष के द्वारा लगातार बयानबाजी चल रही है। इसी कड़ी में अब राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के द्वारा भी अपनी प्रतिक्रिया दी गई है। दरअसल लालू प्रसाद यादव के द्वारा दिल्ली के लिए रवाना होने से पहले पटना एयरपोर्ट पर मीडिया से बातचीत करते हुए कहा गया कि विशेष राज्य का दर्जा Bihar का हक है और Bihar इसे लेकर रहेगा। उन्होंने कहा कि अगर केंद्र सरकार की ओर से Bihar को विशेष राज्य का दर्जा नहीं दिया जाता है तो केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार को उखाड़ फेंकेंगे। बता दें कि लालू यादव इस बयान को देते हुए काफी कॉन्फिडेंस में नजर आ रहे थे।
शाहरुख खान और मेसी समेत सात लोगों को मुजफ्फरपुर उपभोक्ता आयोग की तरफ से भेजा गया नोटिस। मुजफ्फरपुर उपभोक्ता आयोग की तरफ से बॉलीवुड अभिनेता शाहरुख खान, फुटबॉलर लियोनेल मेसी व संस्थान के प्रबंध निदेशक समेत सात विरोधी पक्षकारों को नोटिस जारी किया गया है और आदेश दिया गया है कि सभी विरोधी पक्षकार 12 जनवरी को आयोग के समक्ष प्रस्तुत हों। दरअसल शहर के चंदवारा इलाके के मोहम्मद शमसाद अहमद के द्वारा अपने दो पुत्रों का नामांकन आकाश बायजूस के मुजफ्फरपुर स्थित शाखा में कराया गया, जिसके लिए उनसे नामांकन शुल्क लिए गए, लेकिन संस्थान की शैक्षणिक व्यवस्था से असंतुष्ट होकर दोनों पुत्रों ने संस्थान छोड़ने का फैसला लिया और संस्थान को इसको लेकर लिखित सूचना दी। लेकिन संस्थान छोड़ दिए जाने के कुछ दिनों बाद यह पता चला कि उक्त संस्थान द्वारा दोनों बच्चों के शैक्षणिक शुल्क के मद में अलग अलग लोन कर दिया गया है, जिसकी शिकायत उन्होंने संस्थान से की, जिसका निपटारा नहीं किया गया। जिसके बाद मोहम्मद शमशाद अहमद के द्वारा मानवाधिकार अधिवक्ता एस के झा की मदद से जिला उपभोक्ता आयोग के समक्ष परिवाद दाखिल करवाया गया, जिसके बाद आयोग की ओर से यह नोटिस जारी किया गया है। सूर्य कुमार यादव ने की रोहित शर्मा की तारीफ। आज से भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का आगाज होने वाला है, जिसका पहला मुकाबला आज विशाखापट्टनम में खेला जाने वाला है। ऐसे में इस सीरीज में भारतीय टीम की कप्तानी सूर्य कुमार यादव को सौंपी गई है। ऐसे में टी ट्वेंटी मैच की शुरुआत होने से पहले सूर्य कुमार यादव के द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कप्तान रोहित शर्मा की जमकर तारीफ की गई। उन्होंने कहा कि रोहित शर्मा ने विश्व कप दो हजार तेईस में शानदार कप्तानी की। इस विश्व कप में जो उन्होंने किया वो बिल्कुल अलग रोहित शर्मा थे। उन्होंने जो मीटिंग में कहा था ठीक वैसा ही कर दिखाया। एक कप्तान के रूप में उन्होंने उदाहरण के साथ कप्तानी की। इसके साथ उन्होंने कहा कि फाइनल में मिली हार से उभरने में समय लगेगा। यह बड़ा टूर्नामेंट था जिसे हम जीतना पसंद करते हैं। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, वित्तीय वर्ष 2023-24 में जिला पदाधिकारियों के द्वारा कितने भूमिहीन स्कूलों के लिए जमीन मुहैया कराई गई है? ऑप्शन ए दो सौ अठहत्तर, ऑप्शन बी तीन सौ चार, ऑप्शन सी तीन सौ तीस, ऑप्शन डी तीन सौ। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए दो सौ अठहत्तर। अगला सवाल, बिहार के किस डैम पर Floating solar project तैयार होगा? Option A Durgavati dam, option B Gayaji dam, option C Phulwariya dam, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी Phulwariya Dam. अगला सवाल, Jarasandha Mahotsav का आयोजन आज राजगीर में मगध सम्राट जरासंध के कितने जन्म दिवस के मौके पर आयोजित किया गया? ऑप्शन ए पांच हजार तीन सौ तीसवें, ऑप्शन बी पांच हजार दो सौ अट्ठाईसवें, ऑप्शन सी पांच हजार दो सौ छब्बीसवें, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पांच हजार दो सौ छब्बीसवें। अगला सवाल, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का पहला मुकाबला कहां खेला जाने वाला है? Option A Nagpur, option B Guwahati, option C Thiruvananthapuram, option D Visakhapatnam.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी विशाखापट्टनम। अगला सवाल, Bihar एसआई लिखित परीक्षा का आयोजन कब हो रहा है? ऑप्शन ए 15 दिसंबर 2023, ऑप्शन बी 17 दिसंबर 2023, ऑप्शन सी 19 दिसंबर 2023, ऑप्शन डी 21 दिसंबर 2023। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 17 दिसंबर 2023। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है Nitish कुमार, कुमोद कुमार, दयानाथ कुमार, रविंद्र कुमार यादव, चंदन कुमार, अजय कुमार रॉय, विनीता कुमारी, ऋषिकेश शाह, सचिन कुमार, रविशंकर, मोहम्मद सकीर हुसैन, बाबूलाल मरांडी, अनवर करीम खान, सिद्धार्थ कुमार, सत्यम कुमार मोहन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार अब तक भारतीय टीम के सबसे सफल कप्तान कौन रहे हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।